जल को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है, सूरज को फिर से निकलने में वक्त लगता है। आने वाले कल को तो हम तुरंत बदल नहीं सकते दोस्तों, लेकिन अपने हौसलों से किस्मत को बदलने में वक्त लगता है। जी हाँ दोस्तों, अब ऐसा लग रहा है कि इंडिया में PharmD का वक्त जल्द ही बदलेगा। Pharmacy Council of India ने इंडिया में जितनी भी PharmD conduct करने वाली Universities है, चाहे वो गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट, उनको पहले ही 2012 में एक जनरल या फिर कॉमन लेटर इश्यू कर दिया था, जिसमें लिखा गया था कि PharmD student pass out होने के बाद, मतलब ग्रेजुएट होने के बाद, उसके सर्टिफिकेट पे यानी कि डिग्री सर्टिफिकेट पे Dr prefix लगेगा। लेकिन यह है मेरा इंडिया दोस्तों, यहाँ पे किसी भी अच्छी चीज को होने के लिए वक्त लगता है। पहले से ही हम विकसित देशों के कंपैरिजन में healthcare sector में 50 से 60 साल पीछे चल रहे हैं। जो PharmD course America यानी कि यूएस और अदर डेवलपिंग कंट्रीज में 1950s या 1960s में स्टार्ट हुआ था, वो इंडिया में आने के लिए 2008 तक का टाइम लगा। अभी भी बहुत कम लोग इंडिया में PharmD की इम्पोर्टेंस समझते हैं। मैक्सिमम लोगों को PharmD course के बारे में पता नहीं है, वो अक्सर कंफ्यूज कर देते हैं PharmD को डी फार्म के साथ। डी फार्म एक डिप्लोमा इन फार्मेसी कोर्स है, बट PharmD एक इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स है। जो भी प्राइवेट या फिर डीम्ड Universities थी, उन्होंने PCI के 2012 के लेटर को फॉलो करते हुए अपने स्टूडेंट्स को डिग्री सर्टिफिकेट पे Dr prefix अलाउ किया था। लेकिन प्रॉब्लम गवर्नमेंट Universities या फुली गवर्नमेंट कॉलेजेस में आ रही थी, जैसे कि government college of pharmacy Aurangabad और government college of pharmacy Amravati, Sant Gadge Baba Amravati university और डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी। ये दोनों कंफ्यूजन में थे कि PharmD graduates को उनके सर्टिफिकेट पे डिग्री prefix दिया जाए या नहीं। इसी कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए doctor of pharmacy Maharashtra association PCI के साथ यानी कि Pharmacy Council of India के साथ पत्र व्यवहार करते हुए यह मांग कर रहा था कि PCI के द्वारा गवर्नमेंट Universities को एक स्पेशल लेटर सेंड किया जाए, जिसमें यह मेंशन किया हो कि PharmD graduates के डिग्री पर Dr prefix आना चाहिए। तो इसी बात को मद्देनजर रखते हुए Pharmacy Council of India ने आखिरकार 24 मई 2019 को सभी गवर्नमेंट Universities को, खास करके संत गाड़गे बाबा अमरावती यूनिवर्सिटी को एक लेटर भेजा है, जिसमें उन्होंने वेरीफाई किया है कि Doctor Of Pharmacy यानी कि PharmD के स्टूडेंट्स या फिर PharmD के ग्रेजुएट्स के डिग्री सर्टिफिकेट्स पर Dr prefix आएगा। ये बहुत अच्छी न्यूज है दोस्तों इंडिया में PharmD के लिए। आइए हम अभी वो लेटर में क्या दिया है वो देखते हैं।
जैसा कि आप अभी आपके स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यह है Pharmacy Council of India द्वारा संत गाड़गे बाबा अमरावती यूनिवर्सिटी को भेजा हुआ वही लेटर, जिसमें मेंशन किया गया है या फिर आप ऐसा बोल सकते हो जिसका सब्जेक्ट ये था कि PharmD और PharmD post baccalaureate के जितने भी ग्रेजुएट्स हैं उनके सर्टिफिकेट पे Dr prefix लगाया जाए। ये letter the director board of examination and evaluation Sant Gadge Baba Amravati university को भेजा गया है। इस लेटर का सब्जेक्ट है Pharm D course clarification regarding nomenclature of Pharm D और Pharm D post baccalaureate on pass certificate. Reference में वो लेटर नंबर दिया गया है जो संत गाड़गे बाबा अमरावती यूनिवर्सिटी ने Pharmacy Council of India को भेजा था Dr prefix confirmation के लिए। लेटर में मेंशन किया गया है कि sir, with reference to your letter quoted above, it is stated that the Pharmacy Council of India has taken a decision for prefixing doctor before the name of the candidate who awarded the degree of Doctor of Pharmacy in bracket PharmD bracket close. All universities examining authorities approved by the Pharmacy Council of India under section 12 in bracket 2 bracket close of the Pharmacy Act 1948 to hold the examination of PharmD students have been requested vide this council's letter dated on 8/2/2012, followed by the letter dated on 16/2/2012 to use the prefix doctor for the names of the candidates while awarding the degree certificates under Regulation 18 of the PharmD Regulation 2008. यह लेटर सेंड किया गया है अर्चना मुदगल जी के द्वारा, जो है registrar cum secretary Pharmacy Council of India, और उसकी एक copy doctor Vinayak Bhagwat Ghayal, president doctor of pharmacy association Maharashtra को भी दी गई है, जिनके एफर्ट्स की वजह से आज ये अमरावती स्टूडेंट्स के लिए मुमकिन हो पाया है कि उनके डिग्री पे Dr prefix जल्द से जल्द आ जाए। यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि 2012 में जो फार्मेसी काउंसिल द्वारा एक जनरल या फिर कॉमन लेटर सारी यूनिवर्सिटीज़ को भेजा गया था, उसमें section 12 rules 2 of the Pharmacy Act 1948 को मेंशन किया गया था, और जो भी 2008 के रेगुलेशंस दिए गए हैं उसमें का 18th number of regulation यह स्टेट करता है कि PharmD graduates के पास सर्टिफिकेट्स पर Dr prefix मेंशन किया जाए।
ये all over the Indian PharmD students के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है कि अर्चना मुग्दल जी ने एज अ PCI representative ये कंफर्म किया है कि PharmD graduates उनके सर्टिफिकेट पे Dr prefix लगा सकते हैं। यह न्यूज महाराष्ट्र के रीजनल न्यूज चैनल पे भी दिखाई गई, जिसके स्क्रीनशॉट आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हो। बहुत दिनों के बाद PharmD के लिए एक पॉजिटिव न्यूज आई है, इसीलिए इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है। अगर ऐसे ही आपको PharmD के न्यूज से अपडेट रहना है तो अभी *subscribe का बटन दबाएं और वो बेल आइकॉन जरूर प्रेस करना, ताकि आपको मिल पाए मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत।